आराध्य देव के श्री चरणों में सत सत नमन। मैं अभिनंदन गादिया सूरत से JAIN HindiAudiobooks में आपका स्वागत करता हूँ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको चैनल के नोटिफिकेशन और अपडेट्स रेगुलर मिलते रहें। कल के अध्याय में हमने सुना था
स्वामी जी के गृहस्थ जीवन के बारे में, उनकी जन्मभूमि, उनकी वंशावली के बारे में, उनके जन्म और अध्ययन के बारे में, उनकी सूझबूझ और दंभ विरोध के किस्से, कुप्रथाओं के प्रति उनका विरोध, पत्नी वियोग, दीक्षा की अनुमति और माता की व्यवस्था के बारे में। अब आगे तेरापंथ का इतिहास, शासन गौरव मुनि बुद्धमल जी, प्रकाशक जैन श्वेतांबर तेरापंथी महासभा। भाव संयम की भूमिका, दीक्षा ग्रहण। घर की सारी व्यवस्थाओं से निवृत्त होने के पश्चात भीखन जी दीक्षा के लिए तैयार हुए। वे कंटालिया से चलकर बगड़ी शहर में आए। वहां विक्रम संवत 1808 मार्गशीर्ष कृष्णा बारस को आचार्य रघुनाथ जी के पास दीक्षित हुए। अनुसृत है कि उनकी दीक्षा बगड़ी के बाहर नदी तट पर विशाल वटवृक्ष की छाया में हुई। उस समय उनकी अवस्था 25 वर्ष एवं साढ़े चार महीने की थी। युवावस्था का नैसर्गिक तेज आध्यात्मिकता से प्रभावित होकर देदीप्यमान हो उठा। स्वामी जी की वह दीक्षा वास्तव में उनकी भाव दीक्षा की एक अज्ञात तैयारी थी। वे उससे एक ऐसी भूमि पर आ गए जिससे भाव संयम की उन्हें आवश्यकता प्रतीत हो सकी और वे उसके लिए उपयुक्त तैयारी कर सके। मित्र रामचरण जी, बाल्य अवस्था में स्वामी जी के अनेक मित्र रहे होंगे, पर आज उनमें से केवल एक कंटालिया निवासी गुलोजी गाधिया का नाम ही उपलब्ध है। उसी प्रकार से युवावस्था के मित्रों में भी एक विशेष उल्लेखनीय नाम है शाहपुरा रामस्नेही संप्रदाय के आद्य प्रवर्तक स्वामी रामचरण जी। उनका यह नाम दीक्षित अवस्था का है। गृहस्थावस्था में उनका नाम रामकृष्ण था। वे विजयवर्गीय वैश्य थे। स्वामी जी की तरह वे भी बहुत विरक्त प्रकृति के थे। उनका जन्म सोढ़ा नामक ग्राम ढूंढाड़ में हुआ। वही उनका निवास स्थान था। सोढ़ा में ही स्वामी जी की बुआ का घर था। उनसे मिलने के लिए वे समय समय पर वहां जाया करते थे। कई बार कुछ दिनों के लिए ठहरते भी थे। संभव है ऐसे ही किसी अवसर पर रामकृष्ण जी का उनसे संपर्क हुआ। यद्यपि अवस्था में स्वामी जी उनसे लगभग साढ़े छह वर्ष छोटे थे, फिर भी समान प्रकृति के कारण वे दोनों बहुत शीघ्र ही मित्र बन गए।
कई बार के मिलन से वह मित्रता धीरे धीरे प्रगाढ़ता में बदल गई। स्वामी जी के संपर्क से वे जैन धर्म से परिचित हुए और उनके प्रति श्रद्धा रखने लगे। कहा जाता है कि वे दोनों साथ साथ दीक्षा ग्रहण करने के लिए परस्पर वचनबद्ध हो गए। कालांतर में रामकृष्ण जी का संपर्क संत कृपाराम जी से हुआ। उनके विराग की धारा धीरे धीरे उधर मुड़ गई। वे स्वामी जी की दीक्षा से लगभग तीन महीने पूर्व विक्रम संवत 1808 भाद्रपद शुक्ला सातम को दांताड़ा में संत कृपाराम जी के पास दीक्षित हो गए। स्वामी भीखन जी के पास किया हुआ वचन उन्हें विस्मृत तो नहीं हुआ होगा, परंतु विचार परिवर्तन की स्थिति में उसका पालन संभव नहीं रह गया। विक्रम संवत 1815 में गलते के मेले में स्वामी रामचरण जी को तत्कालीन सन्यासियों के कलह, दुर्व्यवहार और नशा प्रवृत्ति आदि के बड़े कटु अनुभव हुए। उनका मन उस ओर से हट गया। उन्हें तब निर्गुण भक्ति की अंत प्रेरणा हुई और वे मेवाड़ में जाकर उसके प्रचार में लग गए। फलस्वरूप राम स्नेही परंपरा में शाहपुरा शाखा का प्रवर्तन हुआ। ऐसा प्रतीत होता है कि स्वामी भीखन जी और स्वामी रामचरण जी यद्यपि भावी वसात दो भिन्न परंपराओं में दीक्षित हुए थे, फिर भी उनका पारस्परिक संबंध चालू रहा। वे यदा कदा एक दूसरे से मिलते भी रहे हो तो कोई आश्चर्य नहीं। स्वामी रामचरण जी ने अपनी कृति में तेरापंथ शब्द को काम में लिया। वहां उन्होंने अपनी ओर से तेरापंथ की जो व्याख्या की वह यह बतलाती है कि वे उस शब्द की मूल व्युत्पत्ति से परिचित थे। उनके पद्य इस प्रकार हैं। सो ही तेरा पंथ का मेरा कहे न कोई, मैं मेरी से लग रह्यो तो जगत पंथ है सोई। काम क्रोध तृष्णा तजे दुविधा दे उठाए, राम चरण ममता मिटे तेरा पंथ वह पाए। अध्ययन और मीमांसा। दीक्षा के पश्चात स्वामी जी ने अपना सारा ध्यान अध्ययन और चिंतन में लगा दिया। कुछ ही वर्षों में उन्होंने जैन आगमों का गंभीर ज्ञान अर्जित कर लिया। उनकी बुद्धि अत्यंत तीक्ष्ण थी, अतः तत्व को पकड़ते उन्हें कोई देर नहीं लगती। दर्शन और धर्म का जो ज्ञान स्वामी जी ने किया वह केवल रटंत रूप नहीं था, किंतु मीमांसा पूर्वक होने के कारण तलस्पर्शी और गहरा था। आगमों के नैरंतिक अध्ययन और मंथन से उन्हें ऐसा आभास होने लगा कि साधु संग में शुद्ध श्रद्धा और शुद्ध आचार दोनों का ही अभाव है। पहले कुछ समय तक तो यह विचार मंथन मन ही मन में चलता रहा। ज्यों-ज्यों गहराई से सोचा गया, अधिकाधिक कमियां सामने आती गई। फिर भी स्वामी जी ने अपने कुछ वर्षों के अध्ययन के आधार पर कोई निर्णय कर लेना तब तक के लिए उचित नहीं समझा, जब तक कि उस पक्ष के समर्थन का आधार अच्छी तरह से नहीं समझ लिया जाए। इसलिए आगम मंथन से उत्पन्न विचारों ने जिज्ञासा का रूप लिया और वह जिज्ञासा समय समय पर वाणी के माध्यम से प्रश्न के रूप में सामने आने लगी। स्वामी जी जब तक तत्व और आचार विचार विषयक गूढ़ प्रश्न आचार्य जी के सामने रखते रहते, प्रश्न स्वयं साधु समाज के आचार विचार पर एक गहरी टिप्पणी जैसे होते। आचार्य रघुनाथ जी ऐसे प्रश्न उपस्थित होने पर टाल मटोल उत्तर देकर बात को टाल देते। फिर भी स्वामी जी खिन्न नहीं होते। वे अधिकाधिक लगन से अपने अध्ययन को अपनी मीमांसा के साथ मुक्त भाव से आगे बढ़ाते रहते। भावी आचार्य। आचार्य रघुनाथ जी को स्वामी जी की तीक्ष्ण बुद्धि और ग्रहण शक्ति पर बड़ा गर्व था। वे उनके अत्यंत प्रिय शिष्य थे। बार बार गूढ़ प्रश्न पूछे जाने तथा तर्क वितर्क किए जाने पर भी वे न उन पर झल्लाते और न कोई संदेह ही करते। वे उन प्रश्न को उनकी आंतरिक विराग वृत्ति और आचार कुशलता के अनुरूप ही समझा करते थे। मेधावी तथा सुयोग शिष्य को पाकर कोई भी आचार्य स्वयं को गण तृप्ति विमुक्त अनुभव कर सकता है। आचार्य रघुनाथ जी भी स्वामी जी को पाकर निश्चिंतता और तृप्ति का अनुभव करने लगे थे। संघ के आंतरिक वातावरण में प्राय यह प्रकट हो चुका था कि भावी आचार्य वे ही हैं। गुरु शिष्य का वह स्नेह भाव लगभग सात वर्ष तक अबाध गति से चलता रहा। शिष्य की निर्बंध जिज्ञासा वृत्ति ने गुरु के मन पर और संघ के आचार्य शैथिल्य ने शिष्य के मन पर कोई द्वैत भाव पैदा नहीं होने दिया। उस अद्वैत भाव की छत्र छाया में स्वामी जी के व्यक्तित्व को अपनी परिपूर्ण क्षमता के अनुरूप विकसित होने का अवसर मिला। श्रावकों में अंधश्रद्धा। श्रावकों में अश्रद्धा। समय अपनी गति से बहता रहा और कार्य अपनी गति से होते रहे। स्वामी जी की दीक्षा का सप्तम वर्ष व्यतीत हो रहा था। उन्हीं दिनों में एक ऐसी घटना घटी जिसने उनके जीवन प्रवाह को एकदम से मोड़ दिया। वह घटना विक्रम संवत 1815 की है। मेवाड़ के राजनगर नामक नगर में आचार्य रघुनाथ जी की आमान्य के श्रावक काफी बड़ी संख्या में रहते थे। उनमें चत्रोजी पोरवाल तथा बच्छराज जी ओसवाल आदि मुख्य थे। वे अच्छे तत्वज्ञ होने के साथ ही समाज के प्रभावशाली व्यक्ति भी थे।
राजनगर का श्रावक वर्ग तो उनके नेतृत्व को मानता ही था, आसपास के चौखलों में भी उनका अच्छा प्रभाव था। वे लोग अनेक वर्षों से तत्कालीन साधु समाज के शिथिलाचार से बड़े खिन्न थे। आए दिन शिथिलता के सूचना पट पर क्रमांक घटने के बजाय बढ़ते ही जा रहे थे। उस स्थिति में वहाँ के श्रावक वर्ग में शिथिलाचार के विरुद्ध एक वातावरण बना और वह क्रमशः बढ़ता गया। मुनिजन वहाँ जाने से कतराने लगे। जो भी सिंघाड़ा वहाँ जाता, उससे वहाँ का श्रावक वर्ग आचार्य शैथिल्य के विषय में अवश्य चर्चा करता। कई मुनि उनके प्रश्नों को यों ही टाल देते तो कहीं रुष्ट होकर उन्हें ही बुरा भला कहने लगते। उक्त दोनों ही पद्धतियों से श्रावकों में असंतोष बढ़ता और वे पहले से भी अधिक अश्रद्धाशील हो जाते। शास्त्र पत्र। अनुश्रुति है कि उन्हीं दिनों संतों का एक सिंघाड़ा राजनगर पहुँचा। उनके अग्रणी मुनि स्वयं को अच्छा शास्त्रज्ञ तो मानते ही थे, उन्हें अपने तर्क बल पर भी बड़ा विश्वास था। स्थानिक श्रावकों को संदेह मुक्त कर देने के संकल्प से उन्होंने सभी को प्रश्न पूछने के लिए आह्वान किया। श्रावक तो ये चाहते ही थे कि मुनिजन या तो हमें समझाए कि उनका आचार व्यवहार शास्त्रोनुमोदित है या फिर उसमें आवश्यक परिवर्तन करे। मुनियों के उक्त आह्वान पर उन्हें प्रसन्नता ही हुई और वे निर्दिष्ट समय पर धर्म स्थान में एकत्रित हो गए। साधुचर्या के विषय में प्रश्नोत्तर चलने लगे। एक प्रसंग पर श्रावकों ने आगम प्रमाण मांगा। मुनिश्री ने सूत्र पाठ निकाला, परंतु वह उनके कथन को समर्थन देने वाला नहीं था। उन्होंने उसका कुछ अंश छोड़कर इस प्रकार से पढ़ा कि उससे उनके कथन का समर्थन हो। श्रावकों को वहाँ कुछ अंश छोड़ दिए जाने की आशंका हुई। तब चत्रोजी के पौत्र जवेरचंद जी आदि ने उस पाठ को स्वयं पढ़कर देखना चाहा। उन्होंने पत्र मांगा तो मुनि जी क्रुद्ध होकर बोले, मैंने पढ़कर सुनाया है, क्या उस पर तुम्हें विश्वास नहीं? जवेरचंद जी ने कहा, हम भी श्रावक हैं, क्या आपको हमारे पर विश्वास नहीं? हम पत्र को कहीं ले नहीं जाएँगे, यहीं पढ़कर आपको वापस दे देंगे। मुनि जी ने पत्र देना नहीं चाहा और श्रावकों ने लेना चाहा। इसी रसाकसी में वह थोड़ा सा फट गया। मुनि जी को अपने बचाव का उससे अधिक बढ़िया कौन सा अवसर मिल सकता था? उन्होंने आक्रोशपूर्वक हल्ला कर दिया, देखो देखो, इन लोगों ने शास्त्र का पत्र फाड़ दिया, ये मिथ्यात्वी हैं, अनंत संसारी हैं। खुला बहिष्कार। उस समय राजनगर के वयोवृद्ध तथा प्रभावशाली प्राय सभी श्रावक वहाँ उपस्थित थे। उन्होंने जब देखा कि पत्र को पढ़ने में मायाचार किया गया और पत्र के फट जाने पर अब उस मायाचार को ढकने के लिए अनुपयुक्त शब्द प्रयोग एवं अनुचित व्यवहार का आश्रय लिया जा रहा है तो उन सबका मन ग्लानि से भर गया।
अनेक वर्षों से वे लोग मुनिजनों के कदाचारों एवं असद व्यवहारों से खिन्न थे। उनके मन में अश्रद्धा का भाव बूंद बूंद करके बढ़ता गया था। उपयुक्त घटना ने उस भाव को आकंठ भर दिया। फलस्वरूप उन्होंने तत्कालीन शिथिल श्रमण संघ को मान्य करना छोड़ दिया और साहस पूर्वक यह घोषणा कर दी कि जब तक श्रमण संघ अपने में घुस आई शिथिलताओं को दूर करने के लिए कटिबद्ध नहीं हो जाता, तब तक हम न तो उसे मान्य करेंगे और न वंदन आदि से सत्कृत ही करेंगे। श्रावक वर्ग द्वारा खुले बहिष्कार की उक्त घोषणा का प्रभाव आसपास के अनेक क्षेत्रों पर तो पड़ा ही, दूरवर्ती क्षेत्र में भी उससे प्रभावित हुए बिना नहीं रहे। गुरु का आदेश। आचार्य रघुनाथ जी उस समय मारवाड़ में विहार कर रहे थे। बहिष्कार का संवाद जब उनके कानों तक पहुँचा तो वे चिंतित हुए। श्रावकों को समझाकर मार्ग पर लाना जितना आवश्यक था, उतना ही कठिन भी। साधारण साधु से बन सकने वाला यह कार्य नहीं था। वहाँ तो किसी ऐसे विद्वान साधु को भेजने की आवश्यकता थी जो सारी परिस्थिति को संभाल कर श्रावकों के संदेह को दूर कर सके। कारणवशात स्वयं आचार्य रघुनाथ जी का वहाँ जाना संभव नहीं था। वे सोजत के लिए अपने चातुर्मास की स्वीकृति दे चुके थे। आखिर उन्होंने उस कार्य के लिए अपने प्रिय शिष्य भीखन जी को चुना, क्योंकि वे शास्त्रज्ञ होने के साथ साथ असाधारण बुद्धिमान भी थे। स्वामी जी को बुलाकर उन्होंने वहाँ की सारी स्थिति बतलाते हुए कहा, तुम स्वयं बुद्धिमान हो, अतः कोई ऐसा उपक्रम करना जिससे श्रावकों की शंकाएँ मिटे और वे पुनः वंदन करने लगे। राजनगर में स्वामी जी ने गुरु आज्ञा को सिरोधार्य कर राजनगर की ओर विहार किया। राजनगर मेवाड़ की सुप्रसिद्ध झील राजसमंद के किनारे बसा हुआ नगर है। उक्त झील को उत्तम शिल्प का एक नमूना माना जाता है। संवत 1732 में उसका निर्माण हुआ। कहा जाता है कि अकाल निरोध के लिए किया गया वह भारत का प्रथम प्रयास है। संयोग ही कहा जाना चाहिए कि तिरासी वर्ष पश्चात साध्वाचार के अकाल का निरोध करने के लिए भी उसी स्थान से प्रथम प्रयास प्रारंभ हुआ। स्वामी जी का उस और विहार करना उसी उपक्रम की भूमिका कहा जा सकता है। टोकर जी, हरनाथ जी, वीरभान जी और भारमल जी, ये चार साधु उस समय स्वामी जी के साथ थे। चातुर्मास करने के लिए वे राजनगर पहुँचे तो तटस्थ श्रावकों को बड़ी प्रसन्नता हुई, क्योंकि स्वामी जी एक विरागी और तत्वज्ञ साधु के रूप में प्रसिद्ध थे। श्रावकों ने उस अवसर का पूरा लाभ उठाने का निश्चय किया। साधु समाज के विषय में जो कुछ भी वे कहना चाहते थे, वह सब खुलकर कह देने के लिए ऐसा उचित पात्र उन्हें अनायास ही मिल गया था। ध्यान आकर्षण।
धर्म क्रांति के आह्वान राजनगर के श्रावकों में चत्रोजी पोरवाल तथा बछराज जी ओसवाल प्रमुख थे। वहां का समग्र श्रावक वर्ग उन दोनों के नेतृत्व में था। चत्रोजी के चार पुत्रों में वज्रलाल जी और लालू जी तथा पौत्र में जवेरचंद जी भी धर्म के मर्मज्ञ थे। अन्य भी अनेक तत्वज्ञ श्रावक वहां थे। वे सब मिलकर स्वामी जी के पास आए। स्वामी जी ने उनकी शंकाओं तथा वंदना व्यवहार छोड़ देने आदि विषयों पर बातचीत की। श्रावकों ने साधु समाज के आचार विचार की दयनीय स्थिति स्वामी जी के सम्मुख रखी। उन्होंने कहा, आप लोग अब जानबूझकर दोषों का सेवन करने लगे हैं। कहीं आपके निमित्त स्थानक बनाए जाते हैं, कहीं मोल दिए जाते हैं, पर उस और किसी का जरा भी ध्यान नहीं है। मानो उदिष्ट आदि दोष आप लोगों के लिए लागू है ही नहीं। वस्त्र पात्र संबंधी मर्यादाओं का भी खुले रूप में उल्लंघन होता है, पर कोई बोलता तक नहीं। शिष्यों के लिए तो जो कुछ न कर ले वही थोड़ा है। बिना आज्ञा दीक्षित कर लेना, बहका कर अन्यत्र भगा ले जाना, दूसरे के शिष्य तथा भाव्य शिष्य को उल्टी सीधी बातें सिखाकर अपनी ओर आकृष्ट करने का प्रयास करना आदि तो इतने सामान्य कार्य हो गए हैं कि उनके विषय में कुछ कहना ही व्यर्थ है। न आप में शुद्ध श्रद्धा है और न शुद्ध आचार, फिर हम आपको वंदन करें तो किस लिए? एक आश्वासन। श्रावकों के उद्गार सुन लेने के पश्चात स्वामी जी से ये छिपा नहीं रहा कि ये जो दोषारोपण कर रहे हैं वह सत्य है और साधुओं का आचार विचार दूषित है, परंतु गुरु की बात ऊंची रखने के व्यामोह ने तथा मत पक्ष ने उनके मन को दोष स्वीकृति की आज्ञा नहीं दी। उन्होंने अपनी बुद्धि बल से श्रावकों को समझाने का प्रयास किया और नरम गरम अनेक उपायों का सहारा लेकर उन्हें वंदन के लिए सहमत कर दिया। श्रावकों ने वंदन करना प्रारंभ कर दिया, वे चरण भी छूने लगे, पर साथ ही में यह भी स्पष्ट कर दिया कि आप एक विरागी साधु हैं, अतः हम आपके विश्वास पर वंदन करते हैं, किंतु हमारे मन की शंकाएं नहीं मिटी हैं। स्वामी जी ने उन्हें आश्वस्त करते हुए कहा, चार महीने हमारे सामने हैं, यह काफी लंबा समय है, अतः धीरे धीरे सारी शंकाओं का समाधान होता ही रहेगा। श्रावकों को इस कथन से जहां थोड़ा आश्वासन मिला, वहां स्वयं स्वामी जी के मन में एक तुमुल संघर्ष छिड़ गया। श्रावकों की शंकाओं ने उन्हें आत्मनिरीक्षण के लिए बाध्य कर दिया। उनका सत्य प्रेम वस्तुत्व उस कसौटी पर चढ़ गया। यही कारण है कि राजनगर का वह चातुर्मास उनके लिए मानसिक संघर्ष का काल रहा। उससे जो कुछ फलित हुआ वह स्वयं उनके लिए ही नहीं अपितु सारे संस्कार संसार के लिए बहुत गुणकारक हुआ।
हृदय मंथन। संयोगवश उस घटना के पश्चात रात्रि के समय स्वामी जी को बड़े ज़ोर से ज्वर का प्रकोप हुआ। शीत से शरीर थर-थर कांपने लगा। ज्वर के उस आकस्मिक आक्रमण ने शरीर के साथ-साथ उनके मन को भी झकझोर डाला। उनकी विचारधारा में गहरी हलचल मच गई। कुछ समय पूर्व उन्होंने जिस मत पक्ष से प्रेरित होकर श्रावकों की बात को उलटने का प्रयास किया था, वह उन्हें स्पष्ट ही एक मोह ज्ञात होने लगा। असत्य को सत्य और सत्य को असत्य सिद्ध करने का वह प्रयास स्वयं उनकी ही आत्मा को कचोटने लगा। आत्मग्लानि और पश्चाताप की तीव्र अनुभूति करते हुए वे सोचने लगे, मैंने जिनेश्वर देव के वचनों को छिपाकर सत्य को झूठा ठहराया, यह कैसा अनर्थ कर डाला। यदि इस समय मेरी मृत्यु हो जाए तो अवश्य ही मेरी दुर, मुझे दुर्गति में जाना पड़े। क्या ऐसी स्थिति में यह मत पक्ष और ये गुरु मेरे लिए शरणभूत हो सकते हैं? इन विचारों ने उनके मन में किसी कोने में छिपे हुए मताग्रह के कालुष्य को धो डाला। एक प्रतिज्ञा। दुख के समय जहां पामर प्राणी हाय तौबा मचाता है, वहां उत्तम पुरुष आत्मकल्याण की ओर अधिक वेग से प्रवृत्त होता है। दुख उसके लिए अभिशाप नहीं, वरदान बन जाता है। स्वामी जी को उस ज्वर वेदना ने मानो झकझोर कर रख दिया। सहसा उनकी आंतरिक आंखें खुल गई और अपना कर्तव्य पथ सामने दिखाई देने लगा। रात्रि के नीरव एकांत में चलने वाली हृदय मंथन की प्रक्रिया ने उनको अपार बल दिया। उन्होंने साहस और दृढ़ता के साथ प्रतिज्ञा की, यदि मैं इस अस्वस्थता से मुक्त हुआ तो निष्पक्ष भाव से खोज कर सत्य मार्ग को अपनाऊंगा, जिन भाषित आगमों के अनुसार अपनी चर्या बनाऊंगा और साधुओं के लिए निर्दिष्ट मार्ग के अनुरूप आचरण करने में किसी की भी परवाह नहीं करूंगा। स्वामी जी का ज्वर उस प्रतिज्ञा के पश्चात क्रमशः शांत होता गया और रात्रि के साथ ही उसका अंत हो गया। प्रभात के समय जब कुछ व्यक्ति दर्शनार्थ आए तो स्वामी जी ने उनसे रात्रिकालीन अपने निश्चय का उल्लेख करते हुए कहा, मैंने जो बातें कही थी उनके विषय में एक बार फिर से विचार कर लेना चाहता हूँ। आगमों की कसौटी पर अपने विचार को कस लेने के पश्चात जो भी निष्कर्ष निकलेगा वह मैं आप सबके सामने रख दूंगा। श्रावक वर्ग स्वामी जी की विराग वृत्ति से पहले ही प्रभावित था। सत्यान्वेषण के प्रति उनकी उदार भावना और तटस्थ वृत्ति को देखकर और भी प्रभावित हुआ। उसने स्वामी जी से जो आशा लगाई थी वह फलवती होती हुई नजर आने लगी। आगम मंथन।
स्वामी जी पर एक असाधारण कर्तव्य का भार आ गया। उसकी न तो अपेक्षा, उपेक्षा करना ही उपयुक्त था और न अधीरता से किसी परिणाम पर पहुँचने की उतावल करना ही। उपेक्षा जहाँ तत्व गवेषणा की ओर से उदासीन कर देती है, वहाँ अधीरता सत्य के निष्कर्ष पर पहुँचने में बाधक बन जाती है। स्वामी जी को दोनों दोषों से बचकर चलना था। एक और श्रावकों के द्वारा उठाए गए प्रश्न तथा अध्ययन काल में स्वयं के मन में उठने वाले विचार थे। दूसरी ओर अपने संप्रदाय के आचार विचार की प्रणाली थी। दोनों में जहाँ संघर्ष था, वहाँ आगम ही निर्णायक हो सकते हैं। इसलिए स्वामी जी ने दोनों प्रकार के विचारों को आगम की कसौटी पर कसकर देख लेने का निर्णय किया। यद्यपि वह कार्य बहुत गंभीर और श्रम साध्य था, फिर भी सत्य तक पहुँचने के लिए सर्वाधिक उचित तथा न्याय संगत वही एकमात्र मार्ग था। विचार के पीछे जो अपना अथवा पराया विशेषण लगा रहता है, वह तटस्थता से निर्णय करने में बाधक बन जाता है। स्व और पर से ऊपर उठकर केवल निर्विशेषण विचार को परखने की क्षमता एक विरक्त मुमुक्षु में ही हो सकती है। मुमुक्षु व्यक्ति अपना मंतव्य पुष्ट करने में नहीं, किंतु सत्य को पुष्ट करने में अपना गौरव समझता है। सत्य को परखने में गलती की संभावना हो सकती है, इसलिए उसे फूक फूक कर पैर आगे बढ़ाने पड़ते हैं। किसी भी विचार को एक बार या दो बार ही नहीं, किंतु बार बार सत्य की कसौटी पर कस लेने के पश्चात जब कोई संदेह नहीं रह जाता, तभी वह अपने अनुभव से आए हुए विचारों को साफ साफ जनता के सामने रखता है। स्वामी जी ने अंतिम निर्णय के लिए उक्त मार्ग का ही आलंबन किया। उन्होंने तटस्थ बुद्धि से आगम अध्ययन प्रारंभ किया। स्थानीय श्रावक पीर्थोजी खाटेड़ तथा लालजी पोरवार ने उत्प्रेरक बनते हुए कहा, स्वामी जी आप आगमों का अध्ययन पूरी अनुप्रेक्षा के साथ करना। स्वामी जी ने वैसा ही किया। उन्होंने उस चातुर्मास में प्रत्येक आगम का दो दो बार सूक्ष्मता पूर्वक पारायण पारायण किया। सत्य को असत्य बतलाना जहाँ आत्मपतन का कारण हो, होता, वहाँ गुरु का पक्ष लेकर असत्य को सिद्ध करना भी दुर्गति का कारण होता। न सत्य के प्रति अन्याय होना चाहिए और न गुरु के प्रति। वह एक दुधारी तलवार पर चलने के समान कठिन कार्य था। उससे अक्षत बचने के लिए आगम मंथन ही एकमात्र उपाय था। स्वामी जी ने उस चतुर्मास में अपना अधिक समय उसी कार्य में लगाया। निष्कर्ष की घोषणा। स्वामी जी प्राय चतुर्मासांत तक शास्त्रों का अध्ययन मनन कर रहस्यों को हृदयगम करते रहे।
अनंत आगम मंथन के उस महान परिश्रम से उपनिषदभूत जो निष्क्रम सामने आया, उससे उनका पूरा पूरा विश्वास हो गया कि श्रावकों का पक्ष सत्य है। साधु समाज जिन आज्ञा के अनुसार नहीं चल रहा है। दर्शन और चारित्र ये दोनों ही साधुता के अनिवार्य अंग हैं, किंतु यहाँ इन दोनों का सम्यक भाव दृष्टिगत नहीं होता। स्वामी जी अपने निष्कर्ष को गोल मटोल भाषा में छिपाकर रखना नहीं चाहते थे। वे अपनी पूर्वकृत भूल को सुधार कर सब कुछ स्पष्ट कर देने का निश्चय कर चुके थे। इसलिए पहले अपने साथ के अन्य साधुओं के सामने उन्होंने सारी बातें विस्तार सहित रखी। साधु का वास्तविक आचार विचार क्या होना चाहिए, यह उन सबको आगम सम्मत दृष्टिकोण से समझाया। अच्छी तरह समझ लेने के पश्चात चारों चारों साधुओं ने स्वामी जी के उस दृष्टिकोण का अनुमोदन किया। चातुर्मास जब समाप्ति के करीब आया, तब एक दिन श्रावकों की सभा के सम्मुख अपना चीर प्रतीक्षित निर्णय सुनाते हुए स्वामी जी ने निर्भीकता पूर्वक उद्घोषित किया, श्रावकों, तुम लोग सत्य मार्ग पर हो, हम गलत हैं। वास्तव में ही साधु वर्ग शास्त्र सम्मत मार्ग से भटक गया है, किंतु इसके लिए धैर्य खोने की आवश्यकता नहीं है। मैं आचार्य श्री के पास जाकर निवेदन करूँगा। मुझे पूर्ण विश्वास है कि वे इस पर ध्यान देकर साधु संघ को नियंत्रित करेंगे, ताकि संघ में शुद्ध आचार और शुद्ध विचार का वातावरण फिर से फैल सके। अवश्य ही कोई न कोई ऐसा उपाय खोज लिया जाएगा जो लक्ष्य तक पहुँचने में सहायक होगा और गति में तीव्रता लाएगा। आप सब लोगों को तब तक के लिए धैर्यपूर्वक कुछ और प्रतीक्षा करनी चाहिए। स्वामी जी की उस खरी बात को सुनकर श्रावक बड़े प्रसन्न हुए। उन्होंने कहा, हमें आपसे जैसी आशा थी, वैसा ही काम आपने कर दिखाया। संघ कल्याण की दृष्टि। स्वामी जी ने सत्य मार्ग को स्वीकार करने की प्रतिज्ञा की थी। उसका तात्पर्य ये नहीं था कि वे स्वयं आचार्य बनना चाहते थे या अपना पृथक पंथ चलाना चाहते थे। उनके सामने तो केवल सत्य का ही प्रश्न था। वे आत्मकल्याण के पथ पर शिष्यत्व या गुरुत्व के कोई भेद नहीं मानते थे। किसी भी प्रकार से सत्य का पालन हो, आत्मकल्याण का मार्ग प्रशस्त हो, यही उनका प्रमुख लक्ष्य था। स्वामी जी अपना अकेले का ही नहीं, अपितु सारे संघ का कल्याण चाहते थे। इसलिए गुरु को गलत समझ लेने पर भी उन्होंने उनसे संबंध विच्छेद नहीं किया। प्रत्युत उनके दृष्टिकोण को बदलकर सारे संघ को शुद्ध मार्ग पर प्रवृत्त करने का ही निश्चय किया। आचार्य के न मानने पर जो कुछ करने का था, उसका निर्णय भी वे कर चुके थे। परंतु उस निश्चय को काम में न लेना पड़े, इसलिए पहले गुरु को सोचने तथा समझने का काफी अवसर दे देना चाहते थे।
इतने पर भी यदि गुरु और सत्य इन दोनों में से केवल एक को ही चुनना पड़े तो वे सत्य को चुनने का निश्चय कर चुके थे। आचार्य की ओर। चातुर्मास समाप्त होने पर स्वामी जी ने राजनगर से मारवाड़ की ओर विहार किया, क्योंकि आचार्य रघुनाथ जी उस समय मारवाड़ में ही थे। स्वामी जी के मार्ग में छोटे छोटे ग्राम पड़ते थे, अतः उन्होंने सुविधा की दृष्टि से साधुओं के दो दल कर दिए। दूसरे दल में वीरभान जी आदि दो साधु थे। उनको अच्छी तरह से समझाते हुए स्वामी जी ने कहा, यदि तुम आचार्य श्री के पास पहले पहुँच जाओ तो वहाँ इस विषय पर चर्चा मत करना, क्योंकि अधूरी बातों को सुनकर यदि पहले से ही उनके मन में कोई आग्रहबद्ध मूल हो गया तो फिर समझाने में कठिनाई होगी। वे अपने गुरु हैं, अतः अवसर देखकर विनय पूर्वक ही सब बातें उनके सामने रखनी। मैं स्वयं पहुंचकर सारी स्थिति उन्हें बतलाऊँगा और सत्य मार्ग को स्वीकार करने की प्रार्थना करूँगा। साथी की भूल। आचार्य रघुनाथ जी उस समय सोजत में थे। संयोगवश वहाँ मुनि वीरभान जी ही पहले पहुँचे। वंदन और सुख प्रश्न आदि के पश्चात आचार्य श्री ने उनसे पूछा, श्रावकों की शंकाएँ दूर हुई या नहीं? मुनि वीरभान जी ने कहा, श्रावकों के शंकाएँ थी ही कहाँ जो दूर होती। उन्होंने तो सिद्धांतों का सच्चा भेद पा लिया है। वे लोग जो बातें कहते हैं वे शंकाएँ नहीं, सत्य हैं। उनको संभालने के स्थान पर स्वयं हमें ही संभलना चाहिए। हम लोग दोषी हो गए हैं। उदिष्ट स्थान में रहना, अशुद्ध आहार ग्रहण करना, नित्य पिंड लेना, मर्यादात्रिक वस्त्र पात्र रखना और बिना आज्ञा दीक्षा देना आदि अनेक दोषों का हम सेवन करने लगे हैं। इतना ही नहीं, हम उन्हें उचित ठहराने का प्रयास करते हैं। श्रावक यदि दोष हम लोगों में बतलाते हैं तो वे सत्य ही कहते हैं, उनकी शंकाएँ मिथ्या नहीं है। आचार्य रघुनाथ जी ने जब ये बातें सुनी तो स्तंभित हो गए। उन्होंने वीरभान जी को टोकते हुए कहा, तुम इस तरह कैसे बोल रहे हो? मुनि वीरभान जी ने ज़ोर देते हुए कहा, मैं सत्य ही कह रहा हूँ। साधु संग में दोष सेवन होता है, यह निश्चित है, परंतु मेरे पास तो सुनाने के लिए केवल नमूना मात्र ही है। पूरी बात तो भिखन जी के आने से ज्ञात होगी। इस प्रकार मुनि वीरभान जी ने अध्येषवश सारी बात पहले ही कह डाली। स्वामी जी द्वारा सावधान कर देने पर भी वे बात को पचा नहीं सके। कौन सी बात कब और कैसे कहनी चाहिए, इसका उन्होंने कोई विचार नहीं किया। आचार्य रघुनाथ जी उनकी बातों से बहुत उदास हुए।
वे बड़ी व्याकुलता के साथ स्वामी जी की प्रतीक्षा करने लगे। उनके पहुँचने से पूर्व ही वहाँ के वातावरण में एक अज्ञात कटुता घुलने लगी। साथी द्वारा अपने उतावलेपन से की गई थोड़ी सी भूल ने कार्य की सफलता को काफ़ी दूर ढकेल दिया और उनके मार्ग को भी कटकाणीन बना दिया। गुरु का रुख। स्वामी जी कुछ दिनों पश्चात सोजत पहुँचे। गुरु चरणों में भक्तिपूर्वक वंदन किया। आचार्य रघुनाथ जी ने न उनका वंदन स्वीकार किया और न उनके रुख ही जोड़ा। चतुर स्वामी जी ने तत्काल भांप लिया कि मुनि वीरभान जी ने पहले ही सारी बात कहकर अवसर बिगाड़ दिया है। वे बिगड़ी बात को भी सुधारना जानते थे। अतः नम्रता पूर्वक बोले, गुरुदेव, आपका चित्त उदास क्यों है? आपने न मेरे वंदन को स्वीकार किया और न मेरे सिर पर अपना वात्सल्यपूर्ण हाथ ही रखा। आचार्य रघुनाथ जी ने कहा, तुम्हारे मन में शंकाएँ उत्पन्न हो गई हैं, इसलिए तुम्हारा और हमारा मन अब मिल नहीं सकता। आज से तुम्हारे साथ हमारा सांभोगिक संबंध भी नहीं रहेगा। स्वामी जी ने सोचा, इनमें तथा हम में न सम्यक्त है और न साधुत्व, तब सांभोगिक रहने या न रहने में कोई अंतर नहीं पड़ता। फिर इस समय यह विवाद अनावश्यक होगा। अभी तो यही उचित है कि यदि इनके मन में यह आशंका हो कि शिष्य रूप में रहना मुझे स्वीकार नहीं अथवा मैं स्वयं इनसे पृथक होना चाहता हूँ तो इस आशंका को दूर कर इनके हृदय में विश्वास पैदा करूँ कि मेरे मन में ऐसा कोई भी विचार नहीं है। समस्त साधु संघ को सुधारना है तो पहले गुरु से संपर्क रखना और उन्हें सारी बातों से अवगत कराना आवश्यक है। यह सब विश्वास के बिना नहीं हो सकता। अविश्वास जहाँ कार्य को नष्ट करता है, वहाँ विश्वास नष्ट हुए कार्य को भी पुनः सुधार देता है। स्वामी जी ने तब गुरु को विश्वस्त करने के लिए कहा, यदि मेरे मन में व्यर्थ की शंकाएँ उत्पन्न हो गई हैं तो आप उनको दूर कीजिए और मुझे प्रायश्चित द्वारा शुद्ध करके सहभोजी कीजिए। इस प्रकार आचार्य की व्यर्थ की आशंकाओं को दूर कर वे सांभोगिक बने और वार्तालाप करने का अवसर प्राप्त किया। नम्र निवेदन। स्वामी जी ने कुछ समय पश्चात अवसर देखकर आचार्य रघुनाथ जी के साथ तत्व मीमांसा करने का उपक्रम किया। उन्होंने नम्रतापूर्वक यथावसर एक के पश्चात एक आचार विचार संबंधी सारी बातें आगम न्याय सहित सामने रखी। उनके कथन का सार था, हम लोगों ने आत्म कल्याण के लिए घर छोड़ा है, इसलिए किसी प्रकार का आग्रह न रखकर आगम वाणी के अनुसार ही अपनी मान्यता रखनी चाहिए। जो मान्यताएँ मिथ्या हैं, आगमों की कसौटी पर ठीक नहीं उतरती, उन्हें तत्काल छोड़ देना चाहिए।
पूजा प्रशंसा तो इस जीव को बहुत बार मिल चुकी है, परंतु शुद्ध श्रद्धा का प्राप्त होना बहुत दुर्लभ है। अतः दूसरी बातों को गौण समझकर पहले इसी का निर्णय करें। यदि आप आगम कथित शुद्ध दर्शन और चरित्र का पुनरुद्धार करेंगे तो आप मेरे पूज्य गुरु होने के साथ साथ संसार के लिए भी एक महान प्रकाश स्तंभ होंगे। ऐसा किए बिना हम सबके लिए गृह त्याग करने का अर्थ ही क्या रह जाएगा। अपने संघ की स्थिति को देखकर यह कहा जा सकता है कि यहाँ आगम विरुद्ध आचार की परिपाटी चल रही है। श्रद्धा भी आगमानुमोदित नहीं है। खाने पीने की अच्छी से अच्छी वस्तु में भी यदि उसके विपरीत स्वभाव वाली किसी वस्तु का मिश्रण हो जाता है तो वह बिगड़ जाती है। तब धर्म में अधर्म का तथा पुण्य में पाप का मिश्रण कैसे उपयुक्त हो सकता है? अपने संग में एक ही क्रिया से दोनों कुछ पुण्य और कुछ पाप का होना मान्य है, परंतु वह विचारणीय है। आगम दृष्टि है कि अशुभ योगों की प्रवृत्ति से पाप और शुभ योगों की प्रवृत्ति से पुण्य का बंध होता है। एक साथ दो योगों की प्रवृत्ति नहीं की जा सकती, जिससे पुण्य और पाप दोनों का बंध हो सके। शुभ और अशुभ योगों के पृथक पृथक अस्तित्व के अतिरिक्त कोई ऐसा तीसरा प्रकार नहीं है जिसमें उन दोनों का मिश्रण हो सके। इस आगमिक दृष्टिकोण से स्पष्ट होता है कि एक क्रिया से एक ही बंध पुण्य का या पाप का होता है। न तो मिश्र क्रिया होती है और न मिश्र बंध। अतः आपसे मेरा नम्र निवेदन है कि जिन आज्ञा पर पूरा ध्यान देकर इन बातों को सोचिए, जिन आज्ञा से बाहर कोई धर्म नहीं है, हम उसे आराध कर ही संयम जीवन की आराधना कर सकते हैं। कोई प्रभाव नहीं। आचार्य रघुनाथ जी पर स्वामी जी की उन बातों का कोई अनुकूल प्रभाव नहीं हुआ। वे और अधिक क्रुद्ध हो उठे। चीर परिचित और चीर पालित धारणाओं का मोह कसौटी के लिए तैयार ही कब होता है। फिर भी कोई बलात् उसकी कसौटी करना चाहे तो वह उसके लिए कैसे सह्य हो सकता है। स्वामी जी सदा से आशावादी थे। निराशा उनके पास चाहे कभी आई हो, पर वह टिक कभी नहीं पाई। उन्होंने सोचा, गुरु का रुख इस समय काफी कठोर बना हुआ है। मताग्रह के कारण उसमें कड़वाहट भी आ गई है। इसलिए सत्य सूर्य को देखने हेतु जिस दोष मुक्त दृष्टि की आवश्यकता होती है, वह इस समय यहाँ नहीं है। सत्य को सीधा स्वीकार कर लेना अत्यंत उच्च कोटि की अध्यात्म साधना की अपेक्षा रखता है। ऐसा भी संभव है यह मत पक्ष का सामायिक आवेश ही हो। समय पाकर जब वह आवेश का अंधड़ दूर हो जाएगा, तब कुछ सोचने का अवसर अवश्य मिलेगा। उस समय स्वतः ही सत्य का प्रकाश अप्रयाहत गति से आत्मा में फैल जाएगा।
ऐसे समय में सारी परिस्थिति नम्रता पूर्वक उनके सामने रखूँगा तो अवश्य ये समस्या बहुत सरलता से सुलझ सकेगी। उतावल करने से काम नहीं होगा। आग्रह अपना स्थान छोड़ने में कुछ समय माँगता ही है। मुझे तब तक बहुत धैर्य से काम लेना चाहिए। अवसर की प्रतीक्षा। स्वामी जी अनुकूल अवसर की प्रतीक्षा करने लगे। जब जब ऐसा अवसर मिला, उन्होंने अपने विचार विनय पूर्वक किंतु दृढ़ता के साथ सामने रखे और उन पर चर्चा की। इस प्रकार काफी समय बीत गया। आगामी चतुर्मास के दिन समीप आने लगे। एक दिन स्वामी जी ने निवेदन किया, इस बार का चातुर्मास साथ साथ किया जाए तो अच्छा रहेगा। उससे चर्चनीय विषयों पर विचार करने तथा सत्यासत्य परखने का परिपूर्ण अवसर मिल जाएगा। आचार्य रघुनाथ जी ऐसा करने को सहमत नहीं हुए। उन्हें भय था कि कहीं शिष्यों पर इसकी बात का प्रभाव न हो जाए। उन्होंने कहा, ऐसा करने पर तुम मेरे अन्य शिष्यों को भी अपने पक्ष में लेने का प्रयास कर सकते हो। अतः मैं साथ में चातुर्मास करने की मूर्खता कभी नहीं कर सकता। स्वामी जी ने उस भय को दूर करने के लिए सुझाव देते हुए कहा, यदि आपको ऐसा भय है तो अपने ऐसे शिष्यों को ही साथ में रखिए जो हमारी चर्चा के विषय में कुछ विशेष न समझ सके। इसके अतिरिक्त आपको उचित लगे वैसा कोई अन्य उपाय भी काम में लिया जा सकता है, परंतु इस अवसर का हमें अवश्य ही समुचित लाभ उठाना चाहिए। यदि इस समय आप जैसे समर्थ आचार्य शासन का कुछ सुधार कर सके तो सहज ही शुद्ध आचार का निर्माण होकर साधु संग सारे विश्व के लिए उपयोगी बन जाएगा, अन्यथा आचार शैथिल्य के कारण वह एक भार बन जाएगा। आचार्य रघुनाथ जी ने इतने पर भी स्वामी जी की बात को नहीं माना और साथ-साथ चतुर्मास करने के लिए सहमत नहीं हुए। स्वामी जी को इससे निराशा तो अवश्य हुई, परंतु उन्होंने उससे इस भावना से निरस्त कर दिया कि आखिर प्राचीन संस्कारों को छोड़ने में कुछ समय तो लगता ही है। उन्होंने तब चातुर्मास के पश्चात एक बार फिर, फिर प्रयत्न करने का निर्णय किया और उपयुक्त अवसर की प्राप्ति तक धैर्यपूर्वक प्रतीक्षा करने के मार्ग को ही अपनाया। जोधपुर चातुर्मास। आचार्य रघुनाथ जी के पास से विहार करके स्वामी जी चातुर्मास करने के लिए जोधपुर पधार गए। वहां उस वर्ष स्थानकवासी संप्रदाय के एक बड़े टोले के अधिनायक आचार्य जयमल जी का चातुर्मास था। वे आचार्य रघुनाथ जी के गुरु भाई थे, अतः स्वामी जी के चाचा गुरु थे। स्वामी जी ने वह चातुर्मास उनके साथ ही किया। स्वामी जी का चिंतन था कि मेरे गुरु आचार्य रघुनाथ जी इतना प्रयास करने के पश्चात भी आचार शुद्धि के लिए कुछ करने को उद्यत नहीं हो रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में क्यों न आचार्य जयमल जी को इस कार्य के लिए उद्यत किया जाए। यदि इस कार्य में सफलता मिल गई तो लक्ष्य को बहुत सहजता से प्राप्त किया जा सकता है।
आचार्य जयमल जी से विमर्शन। आचार्य जयमल जी शासन मर्मज्ञ होने के साथ ही प्रकृति से बहुत मिलनसार एवं भद्र परिणामी थे। स्वामी जी ने उनसे आचार उत्क्रांति की जो आशा की, वह कोई असंभव या असंगत बात नहीं थी, क्योंकि उनमें किसी प्रकार का पूर्वाग्रह नहीं था। स्वामी जी ने चातुर्मास के उस लंबे समय का पूरा पूरा उपयोग किया। आचार्य जयमल जी के साथ यथा समय उन्होंने अनेक बार विचारों का आदान प्रदान किया। अत्यंत सौहार्दपूर्ण वातावरण में दोनों मनुष्यों ने आचार विचार तथा संघ कल्याण आदि विषयों पर गंभीर विचार विमर्श किया। संघ की तात्कालिक मान्यताओं तथा कार्य प्रणालियों में शास्त्रीय विधान की दृष्टि से जो विरोध आ गया था, उसकी मीमांसा करते हुए उन्होंने सुधार की दिशा में करणीय उपक्रमों तथा उनमें आकांक्षित सक्रिय सहयोग के विषय में भी विमर्शन किया। पूर्ण सहयोग का निर्णय। आचार्य जयमल जी स्वामी जी के उद्देश्य से बहुत प्रभावित हुए। सैद्धांतिक आधार पर किए गए पारस्परिक विमर्शन से दोनों में विचारों का भी पूरा पूरा सामंजस्य स्थापित हो गया। उन्होंने तब आचार विचार संबंधी शुद्धिकरण के शुभ कार्य में अपना पूर्ण सहयोग देने का निर्णय व्यक्त किया। आचार्य जयमल जी के संप्रदाय के मुनि थिरपाल जी और मुनि फतेहचंद जी आदि अनेक साधुओं ने भी स्वामी जी के विचारों को समझा। वे सब उनके प्रति अत्यंत श्रद्धावान हो गए। स्वामी जी वहां के सहयोग तथा सद्भाव से बहुत संतुष्ट हुए। परिणाम भंग। आचार्य रघुनाथ जी को जब पता चला कि आचार्य जयमल जी के भीखन जी की श्रद्धा बैठ गई है और वे उनका साथ देने को तैयार हैं, तो उन्हें बड़ी चिंता हुई। उनके विचारों को परिवर्तित करने के लिए उन पर नाना स्थानों से दबाव डाले जाने लगे। स्वयं आचार्य रघुनाथ जी ने भी अपने प्रभाव का उपयोग करते हुए उन्हें उस कार्य से पृथक होने के लिए बाध्य किया। उनके विचारों का प्रतिनिधित्व करने वाला एक पत्र सोजत के भाइयों द्वारा जोधपुर में आचार्य जयमल जी के पास भेजा गया। उसका आशय था, यदि आप भीखन जी के साथ मिल जाएंगे तो नाम आपका न होकर भीखन जी का ही होगा। अभी आपको फुसलाने के लिए चाहे कुछ भी कहा जाए, परंतु निश्चित है कि टोला संप्रदाय भीखन जी के नाम से ही चलेगा। आपके साथ निश्चित ही फकीर के दुपट्टे वाली कहानी घटित होगी। राजा ने किसी फकीर को एक बढ़िया दुपट्टा भेंट किया और सेठ ने उसे अपने पुत्र के विवाह पर मांगा। फकीर ने बारात में ले चलने की शर्त पर वह दे दिया। बारात गांव के समीप पहुंची, तब दर्शकों ने वर के रंग रूप तथा वस्त्राभूषणों की प्रशंसा की, परंतु सर्वाधिक प्रशंसा दुपट्टे की की।
फिर फकीर ने कहा, दुपट्टा तो मेरा है, राजा ने मुझे भेंट किया था। सेठ ने उसे चुप रहने को कहा। बारात गाँव में पहुँची, वहाँ भी लोग दुपट्टे को देखकर वाह वाह करने लगे। फकीर फिर बोल उठा, दुपट्टा तो मेरा है। सेठ ने उसे फिर टोकते हुए कहा, साईं जी चुप रहिए। बारात तोरण पर पहुँची, वहाँ भी दुपट्टे की प्रशंसा हुई तो फकीर ने उसे अपना बतलाया। सेठ ने तब दुपट्टा लौटाते हुए उसे वहाँ से चलता कर दिया। ठीक इसी प्रकार की घटना कालांतर में आपके साथ भी घटित होने वाली है। साधु साध्वियां आपके होंगे, किंतु आपको उन्हें अपना कहने का अधिकार नहीं होगा। यदि आप कभी भूल से भी उन पर अपना अधिकार व्यक्त कर देंगे तो आपको तत्काल टोका जाएगा। इतने पर भी चुप नहीं रह, रह सकेंगे तो निश्चित ही आपको वहाँ से विदा कर दिया जाएगा। फकीर को तो दुपट्टा वापस मिल गया था, परंतु भीखन जी आपको एक भी साधु वापस देने वाले नहीं होंगे। नया संगठन खड़ा करने का श्रेय वे अकेले लेंगे। सबके मुख पर उन्हीं का नाम होगा, सर्वत्र उन्हीं की प्रशंसा के गीत गाए जाएँगे। आपको कोई पूछेगा तक नहीं। एक अन्य बात के लिए भी आपको सावधान कर देना उचित होगा कि यदि आप भीखन जी का सहयोग करेंगे तो वे आपके विद्वान साधु साध्वियों को तो छांट कर ले लेंगे, किंतु अविशिष्ट सबको ढीले कहकर अवश्य ही पृथक रखना चाहेंगे। ऐसी स्थिति में वे सारे निराधार हो जाएँगे। उनके पारिवारिक गृहस्थ उनकी दुविधाओं से दुखी होकर आपको ही कोसेंगे। अपने इतने बड़े टोले से की सुव्यवस्था छिन्न भिन्न कर किसी बहाव में बह जाना आप जैसे सुविज्ञ संघ नायक के लिए शोभास्पद नहीं है। पत्र को पढ़कर आचार्य जयमल जी के परिणाम भंग हो गए। उन्होंने स्वामी जी के साथ मिलकर आचार्य शुद्धि के लिए जो निर्णय किया था उसे बदल दिया। अपनी उस व्यवस्था को व्यक्त करते हुए उन्होंने स्वामी जी से कहा, भीखन जी, मैं तो गले तक इसी वातावरण में डूब चुका हूँ, मेरा इससे बाहर निकल पाना सहज नहीं है। तुम पंडित हो, मेरी स्थिति को अच्छी तरह समझ सकते हो। तुम शुद्ध साधुचर्या के मार्ग को स्वीकार करो, मेरे लिए तो यह लाभ प्राप्त करना अशक्य ही है। नवनिर्माण की भूमिका। स्वामी जी को आचार्य जयमल जी के उत्तर से स्पष्ट भाषित हो गया कि आचार्य पद पर आसीन किसी भी व्यक्ति से क्रियोद्धार की आशा करना व्यर्थ है। वह बाह्य वातावरण के दबाव से इतना गिरा होता है कि अपनी स्थिति से तिल भर भी इधर उधर होने का विचार स्वयं उसे या उसके पद को खतरा पैदा कर देता है। पद को छोटे बड़े किसी भी परिवर्तन से बड़ी घबराहट रहती है, इसलिए पदासीन व्यक्ति की मनोवृत्ति क्रांति के लिए कभी उपयोगी नहीं हो सकती।
पद और प्रतिष्ठा का प्रलोभन त्याग कर जो स्वतंत्र चिंतन के आधार पर कार्य करने की क्षमता रखता है, वही क्रांति कर सकता है। स्वामी जी को लगा कि अब जो कुछ करना है वह सब स्वयं के बलबूते पर ही करना है। दूसरों की प्रतीक्षा में और अधिक समय व्यतीत करना उचित नहीं है। किसी पूर्व गठित संघ का आचार विचार के आधार पर उद्धार करने का लक्ष्य उनके अंतरंग से हटा नहीं तो धूमिल अवश्य हो गया, क्योंकि उसके लिए अनेक बार प्रयास करने पर भी उन्हें कोई सफलता नहीं मिली। आगे के लिए कोई संभावना भी दृष्टिगत नहीं हुई। उनके सम्मुख तब आमूल चूल नवनिर्माण का ही मार्ग शेष रहा। उन्होंने उसके लिए भूमि का निर्माण करना प्रारंभ किया। इतना होने पर भी आचार्य रघुनाथ जी से एक बार पुनः मिलकर अंतिम रूप से निर्णय कर लेने का उन्होंने निश्चय किया। अभिनिष्क्रमण। चातुर्मास समाप्त होने पर स्वामी जी ने जोधपुर से विहार किया और क्रमशः विहरण करते हुए बगड़ी में आकर आचार्य रघुनाथ जी के दर्शन किए। उचित अवसर देखकर नम्रता पूर्वक उन्होंने सत्य शोध के लिए सानुरोध निवेदन करते हुए कहा, स्वामी, भगवान महावीर के वचनों पर विचार करें, संघ में शुद्ध श्रद्धा और शुद्ध आचार की पुनः प्रतिष्ठा करें। आत्मकल्याण के लिए इस कार्य की अनिवार्य आवश्यकता है। इस प्रकार विविध रूप से समझाने का प्रयास किया, परंतु उनकी बात पर कोई ध्यान नहीं दिया गया। विक्रम संवत 1815 के राजनगर चातुर्मास की समाप्ति से लेकर विक्रम संवत 1817 के चैत्र शुक्ला नवमी तक प्राय एक वर्ष और पौने पांच महीने व्यतीत हो गए। उस अवधि में गुरु शिष्य में परस्पर अनेक बार विचार विमर्श हुआ, उत्तर प्रत्युत्तर के रूप में चर्चाएं भी हुई, पर सुधार की ओर एक चरण भी आगे बढ़ने का कोई आसार दृष्टिगत नहीं हुआ। स्वामी जी ने तब स्पष्ट रूप से समझ लिया कि धार्मिक उत्क्रांति के लिए यहाँ से किसी प्रकार की आशा करना व्यर्थ है। स्वामी जी ने तब अपने चिंतन प्रवाह को दूसरी ओर मोड़ दिया। उन्होंने सोचा, आत्म कल्याण के जिस महान उद्देश्य से घर बार छोड़कर मैं यहाँ दीक्षित हुआ, उसकी कुछ भी पूर्ति नहीं हो पा रही है। इस स्थिति में संघ के व्यामोह में फंसकर निरुद्देश्य यहाँ बैठे रहना मेरे लिए शोभास्पद नहीं हो सकता। मुझे आत्मकल्याण को ही प्राथमिकता देनी चाहिए। उसके बिना प्रत्येक साधन केवल विराधना या विडंबना बनकर रह जाती है। उक्त चिंतन क्रम में उन्होंने संघ से संबंध विच्छेद कर अभिनिष्क्रमण का निश्चय कर लिया। उन्होंने उपयुक्त समय का निर्धारण किया और तदनुसार विक्रम संवत 1817 चैत्र शुक्ला नवमी को आचार्य रघुनाथ जी से अपना संबंध विच्छेद कर लिया। उनके साथ टोकर जी, हरनाथ जी, वीरभान जी और भारमल जी, इन चार संतों ने भी उस मार्ग का अनुसरण किया। ये चारों वही संत थे जो राजनगर चातुर्मास में भी स्वामी जी के साथ थे। तत्काल पांचों साधु स्थानक को छोड़कर बाहर आ गए। रामनवमी नाम से समग्र भारत में प्रख्यात वह पर्व दिन स्वामी जी भीखन जी के लिए आत्मविजय के पथ पर अभिनिष्क्रमण का पुनीत दिन बन गया। ओम अरहम।
कल के अध्याय में हम सुनेंगे।
स्वामी जी के आत्मविश्वास की कसौटी का प्रसंग, किस तरह रघुनाथ जी ने स्वामी जी के रास्ते में रुकावटें पैदा की। जानिए स्वामी जी के प्रथम निवास के बारे में। गुरु के मोहोद्गार का प्रसंग, गुरु की धमकी स्वामी जी के लिए कैसे आशीर्वाद बन गई। तेरापंथ के दो ऐतिहासिक स्थल के बारे में, बगड़ी से विहार और बरलू में चर्चा का प्रसंग, आचार्य जयमल जी से मिलन का प्रसंग, बारह साधुओं के नाम जो स्वामी जी के साथ थे, जोधपुर का चातुर्मास किस तरह सफल रहा, स्वामी जी के साथ उनके भक्तों ने भी स्थानक का परित्याग कर दिया, भारमल जी के पिता किस्नो जी की व्यवस्था कहाँ की, गेरूलाल जी व्यास ने राज्य के महामंत्री दीवान को किन बातों से अवगत कराया, तेरापंथ का नामकरण का प्रसंग और स्वामी जी ने उसका क्या अर्थ निकाला।
ओम अरहम।